गाव जाडोदा के अंदर बाबा हरीदास अपना पुईत्र दरवार लगाकर के बैठे हैं सब जानते हैं इस बात को सभी भक्तों के साथ में एक दुख्यारी बाबा की दरवार में पहुची लाइन में लगने के बाद काफी देर के बाद उसका नंबर आया और जब नंबर आया जहां पर बाबा के दर्शन हो रहे थे लोग दर्शन करकर राजी हो रहे लेकिन जैसे ही बाबा के सामने पहुची आख्या में पाणी आगया आख्या में पाणी और भीतर में दरद बोल् का रोड़ा सुने हैं आज पहली बार तेरे धाम पर आई हूँ और कुछ न कुछ मंगन खातर आई हूँ जिस भी धाम पर गई हूँ कदे मेरी पूरी ना होई हमेशा खाली लोटी हूँ लेकिन नूक हैं अगर जाडोते में एक बार जो कोई आजा तो उसकी मनों कमना कि मैं उमीद करके तेरे धाम पर आई हूँ और वो दुख्या रो रही है आस्खों से अस्रुधारा वहरी यह दिल में दर्द है और बाबा हरीदास महराज को किस तरह से पना दर्द वयां कर रही है आईए एक एक बोल दिल में उतर जाएगा वो दुख्या क्या करने लेग बाबा जानों ते आडे नो बोलियों बाबा सारी दुनिया की बाण जबरक्ष्या बंद कात्यों हार आवे भैया दोज कात्यों हार आवे अपने बाइयां अगर राखी बांदे को एपने भाई का टीका अगरे लेकिन मैं किसका टीका आगरूं किसका राखी बांदू मेरे कोई भाई नहीं है और वो दुख्या रूने लगी बाबा हरीदास जिम्हाराज से किस तरह से दुखडा बयां करती दरा सुनिये मन भी एक भाईया दे दे ओ पापा झाडो ते आले मन भी एक भाईया दे दे ओ पापा झाडो ते आले आथ जोड के खड़ी दवार है आथ जोड के खड़ी दवार है एक दुख्यारी दने पुकारे क्या कहने लगी के मेरी नईया खेदे बाबा ये भवर में पड़ी है मेरी भी नईया खेदे हो पापा झाडो ते आले मेरी भी नईया खेदे हो पापा झाडो ते आले ओ पापा झाडो ते आले मेरी नईया खेदे हो पापा झाडो ते आले ओ दुखिया नुके लगी हो दादा ओ मेरे बापा मने एक बाच शुनी इस जमाने में कि अपने हूसे दू जिसका नाम लेटे उसके सारे बुछ्ठ्डे खतम हो जाती ही मैं भी नू चाओं कि अपने इस team इं इस ईस दुखिया का नाम बी एक बार ले दे बाबा क्योंकि तेरे मूत उफ्थ्टै नाम लेकड़ गया पहुके से पार हो गया sir mad man तो मेरी तो बड़ी बड़ी डिमांड भी ना है एक छोटा सा भाई मुझे चाहिए और बाबा से क्या गुजारिश ने लगी मंद पड़े सब रहा खोले तू मूत है आप नाम बोले तू मूत है आप नाम बोले के नाम मेरा भी लेते हो पापा जारो ते आडे के नाम मेरा भी लेते हो पापा जारो ते आडे ओ पापा जारो ते आडे मन एक मही आते दे ओ पापा जारो ते आडे मन एक मही आते दे ओ पापा जारो ते आडे क्या त्रेणिल गिल्क पदलो कर्म कहाणी पापा मेरा रोज भरूं की पाणी पापा के चित भगती मैं सुननेगी बात है के चित भगती मैं बेते हो पापा जारो ते आडे के चित भगती मैं बेते हो पापा जारो ते आडे पापा जारो ते आडे भीया देते हो पापा जारो ते आडे के चित भगती मैं बेते हो पापा जारो ते आडे के चित भगती मैं बेते हो पापा आज आपरी उमीद के उपर चुकी है आज तने मेरी पुकार सुन नीट ठीक है ना ते मैं कभी किसी चोपट परपना थी मत्ता ने जुकाऊंगी आज आखरी बार करे धाम पर आई हूं आखरी उमीद लेके आए हूं बात बन दी होते बनाते ना ता अपनी जिन्दकी ने खतम बरूगी क्योंकि उमीद शिर्फ एक बच्ची है तुम है तुम है तुम है तेरी दयातिन बने कामना बहरमधन हो केरी कामना पगसर आडे बिरी कामना पगसर आडे तेरी कामना अन्दे कीजू सेते हो नवली तेरी दया के वगएर बने कामना और रम धन शिंग कहें मेरी कामना यानिके मेरा कारिया नहीं बनेगा और कामना का मतलओ मेरी मन की जो कामना है यहाँ पर यमक अलंकार जब एक ही शब्द आलग अलग जगह वे प्रियोग हो और आलग अर्थ देता उसको यमक अलंकार बोलते हैं यहाँ वे प्रियोग किया तो रमधन सिंग कह मेरी कामना अंडे की जूसे दे हो पापा जाणों ते आणे अंडे की जूसे दे हो पापा जाणों ते आणे पापा जाणों ते आणे मन एक भई आते दे हो पापा जाणों ते आणे मन एक भई आते दे हो पापा जाणों ते आणे